हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं allstudyeasily चैनल। आज हम पढ़ेंगे क्रिया के भेद, ठीक है। देखिए, सबसे पहले सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया की मैं आपको ट्रिक भी बताऊंगी। देखिए, वहाँ पर आपको पूछेगा क्वेश्चन कि क्रिया कितने प्रकार की होती है, तो आप क्या बताएंगे, क्रिया दो प्रकार की होती है, एक सकर्मक क्रिया, एक होती है अकर्मक क्रिया, ठीक है ना। तो आप इतना बता दिए। और देखिए, रटिएगा नहीं, समझना इसको, सिंपल सा है। सबसे पहले समझ लीजिए क्रिया की परिभाषा। देखिए, क्रिया किसे कहते हैं, जिस शब्द के माध्यम से वाक्य में कार्य के होने या करने का बोध होता है उसे क्रिया कहते हैं। किसे कहते हैं, जिस शब्द के माध्यम से और वाक्य के, ठीक है ना, वाक्य में कार्य के होने या करने का बोध होता है उसे हम क्रिया कहते हैं, ठीक है ना। अभी आपको नहीं समझ में आया होगा, हम इसे एग्जाम्पल से समझेंगे। देखिए, राम दौड़ रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखिए, जो राम है वो क्या है, आपका कर्ता है, ठीक है ना। राम क्या है, आपका कर्ता है। कर्ता जो भी, कोई भी हो सकता है, राम, गीता, सीता, मीता, शाम, कोई भी हो सकता है, ठीक है। तो वो होते हैं आपके कर्ता। और क्रिया काहे की हो रही है, दौड़ने की क्रिया हो रही है, ठीक है ना। किसकी क्रिया हो रही है, दौड़ने की क्रिया, चलना फिरना, ये क्या है, आपकी क्रिया हो गई। जैसे यहाँ पे हो सकता है आपका राधा खाना खा रही है, राधा, राधा क्या हो गया आपका, कर्ता हो गया, ठीक है ना। राधा क्या होगी, कर्ता। क्या कर रही है, दौड़ रही है, काहेगा का, सॉरी, खाना खा रही है, खाना खाने का काम हुआ ना, तो खाना खाने का काम हो रहा है उसमें क्रिया, तो वो क्या हो गई आपकी क्रिया, ठीक है। अब देखिए, अगर आपको पेपर में पूछता है तो सबसे सिंपल लिख के आना, इतनी बड़ी परिभाषा लिखने की ज़रूरत नहीं है सकर्मक और अकर्मक क्रिया की। सबसे सिंपल बता रही हूँ, आप लिखेंगे सकर्मक और अकर्मक क्या होते हैं। देखिए, सकर्मक में क्या होता है, कर्ता, क्रिया, कर्म तीनों उपस्थित होते हैं, ठीक है ना। सकर्मक क्रिया की परिभाषा आएगी एक नंबर में, तो आप क्या लिखेंगे, कर्ता, क्रिया, कर्म तीनों उपस्थित होते हैं, उसे ही हम सकर्मक क्रिया कहते हैं। या फिर आप ये लिखते हो, लिख सकते हो साधन कर्म, साधन कर्म। सा का मतलब होता है सहित, कर्म का मतलब होता है कर्म, ठीक है। जहाँ पर कर्म पाया जाए वो होती है आपकी सकर्मक क्रिया, ठीक है ना। जहाँ पे कर्म के साथ, ठीक है ना, कर्म के साथ चलने का बोध हो रहा है उसे हम क्या कहते हैं, सकर्मक क्रिया कहते हैं, ठीक है। अब देखिए अकर्मक क्रिया, जो आपकी अकर्मक क्रिया है उसमें क्या होता है, कर्ता क्रिया होते हैं पर कर्म नहीं होता। क्या है, कर्ता क्रिया होते हैं पर कर्म नहीं होता। और सकर्मक में क्या था, कर्ता क्रिया कर्म तीनों उपस्थित होते हैं। इसमें तीनों उपस्थित नहीं होते, इसमें कर्ता क्रिया होते हैं पर कर्म नहीं होता, उसी को हम अकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे वह पढ़ता है तो आपकी क्रिया क्या हो गई, पढ़ता है, कर्ता क्या हो गया, वह हो गया, पर कर्म कहाँ है, कर्म नहीं है। अगर यहाँ पे होता वह पुस्तक पढ़ता है तो वह आपका कर्ता हो जाता और क्रिया हो जाती है आपकी पढ़ता। ठीक है, क्या कर रहा है कर्म, पुस्तक पढ़ने का या बुक किताब पढ़ने का कर रहा है, तो वो होता आपका कर्म। बट यहाँ पे वो चीज़ नहीं दे रखी है, वो होती है आपकी सकर्मक में। वह किताब पढ़ता है, वह हो गया आपका कर्ता, किताब हो गया आपका कर्म, क्रिया हो गई पढ़ने की। इतना क्लियर है आपको? अब चलिए हम इसे और अच्छे से एक्सप्लेन करते हैं। वीडियो समझ में आ रही है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। बेल आइकन दबाना इसलिए कहा जाता है कि जब भी कोई भी नोटिफिकेशन डालूं, पोस्ट करूं वीडियो का, तो सबसे पहले आपको उसका नोटिफिकेशन आए। तो आगे देखिए अब, तो देखिए सकर्मक क्रिया की परिभाषा। दूसरे शब्दों में जब किसी वाक्य में कर्ता, क्रिया और कर्म तीनों उपस्थित हो तो वह सकर्मक क्रिया होती है। जो अभी मैंने पीछे शॉर्ट में लिखा है वही मैंने यहाँ पे थोड़ा डिटेल में लिख दिया। आपको जो सुटेबल लगे आप वो लिखना, ये अच्छी लगती है आप ये लिखिए, अगर आपको वो सुटेबल लग रही है तो आप उसको लिखिएगा। ठीक है, दूसरे शब्दों में जब किसी वाक्य में कर्ता, क्रिया और कर्म तीनों उपस्थित हो तो वह आपकी सकर्मक क्रिया होती है। और मैंने क्या बताया था, आपने लिखना है सा धन कर्म। इसका मतलब सा का मतलब है सहित, ठीक है, और कर्म का मतलब है आपका कर्म। यही आपकी ट्रिक है। आप पेपर में इस तरीके से लिख सकते हैं और फिर ये परिभाषा लिख दिए, चाहे आप आगे वाली परिभाषा लिख सकते हैं। आपको पूरे पूरे एक या दो नंबर के क्वेश्चन आएगा, पूरे मिल जाएंगे। अब देखिए इसको उदाहरण से समझते हैं। वहाँ मैंने उदाहरण बताया अभी, तब भी मैं दोबारा बता दी। जैसे सीता ने खाना खाया, ठीक है ना, तो आपको यहाँ पे कैसे पता चलेगा ये सकर्मक है या अकर्मक है। सीता क्या है आपकी, आपकी कर्ता है। सीता क्या हो गई, कर्ता। खाया क्या है, क्रिया हो गई आपकी, खाया हो गई क्रिया। क्या खाया, खाना खाया, ये हो गया आपका कर्म। तो ये कौन सी क्रिया हो गई आपकी, सकर्मक क्रिया हो गई। ठीक है, क्योंकि इसमें तीनों चीज़ें उपस्थित थी। कैसे पता चला आपको, क्योंकि इसमें तीनों चीज़ें उपस्थित थी, कर्ता, क्रिया और कर्म तीनों ही उपस्थित थे, इसीलिए हम इसे सकर्मक क्रिया कहेंगे। ठीक है, अब आगे देखिए, इस वाक्य में सीता कर्ता है जो मैंने अभी बताया, खाया क्रिया है और खाना यहाँ पर कर्म है, लेकिन वह कौन सी क्रिया है जो सकर्मक है या फिर अकर्मक है।
क्योंकि इस वाक्य में कर्ता, क्रिया और कर्म तीनों उपस्थित हैं तो यह सकर्मक क्रिया हुई, जो मैंने अभी आपको बताया वही चीज़ मैंने यहाँ पे लिखी है। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा अच्छे से। अब आगे देखिए उदाहरण कुछ आप खुद बताइएगा, ठीक है, कमेंट बॉक्स में आप मुझे आंसर बताना। शाम पुस्तक पढ़ता है, सकर्मक है या अकर्मक है? शाम क्या है आपका? कर्ता है। क्रिया क्या है? पढ़ने की हो रही है, क्या पढ़ रहा है? पुस्तक है, तो ये आपका हो गया कर्म। तो आप बताइए कमेंट बॉक्स में, कर्ता है या सॉरी सकर्मक है या फिर अकर्मक है। नेक्स्ट आपका उदाहरण है, राधा पानी पीती है। राधा क्या है आपकी? कर्ता है। पीती है, पीती क्या है आपकी? क्रिया है। क्या पी रही है? पानी। यह है आपका कर्म। तो आपने बताना है सकर्मक है या फिर अकर्मक है, ठीक है। अब आगे देखिए हम akarmak kriya पढ़ेंगे। akarmak kriya की परिभाषा। akarmak kriya में कर्म नहीं होता, जो अभी पीछे बताया था। कर्ता के काम का प्रभाव किसी अन्य पर ना पड़कर स्वयं कर्ता पर प्रभाव पड़ता है, उसे ही हम akarmak kriya कहते हैं। अगर सरल शब्दों में कहें हम तो akarmak kriya नाम से पता चल रहा है, कर्म का ना होना, ठीक है ना, कर्म का ना होना, उसमें क्या होगा? कर्ता पाया जाएगा आपका और क्रिया पाई जाएगी, बट कर्म नहीं पाया जाएगा, उसी को हम akarmak kriya कहते हैं। आप इसको भी इस तरीके से लिखेंगे, ठीक है, आ धन कर्म, आ का मतलब नहीं, ठीक है, और कर्म का मतलब कर्म, यानी कि कर्म नहीं होता है, ठीक है ना। ये आपकी ट्रिक हो गई कि कर्म इसमें नहीं होता है, वही चीज़ यहाँ पे लिखी भी गई है आपके लिए, ठीक है। समझ में आया? akarmak kriya हो गई। akarmak kriya वो होती है जिसमें कर्म नहीं पाया जाता, कर्ता और क्रिया पाई जाती है, वो आपकी akarmak kriya हो गई। सकर्मक क्रिया वो होती है जिसमें तीनों पाए जाते हैं, कर्ता क्रिया कर्म तीनों पाए जाते हैं, वो आपकी सकर्मक क्रिया होती है, ठीक है ना बच्चों। एक रिक्वेस्ट और है आपसे, अगर वीडियो पसंद आ रही है तो चैनल को सब्सक्राइब करते ज़रूर चलिएगा और लाइक भी ज़रूर करिए, और इनका सबके आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में चाहिए, ठीक है ना। अब आगे देखिए उदाहरण, बच्चा रो रहा है, आप बताइए इसमें अकर्मक है या सकर्मक है, ठीक है ना। बच्चा आपका क्या है यहाँ पर, खुद पर प्रभाव डाल रहा है, ठीक है ना, तो ये आपका क्या हो गया, कर्ता हो गया, ओके।
रो रहा है, क्या हो रहा है इसमें क्रिया? रोने की हो रही है, ठीक है ना। तो आप लोग बताइएगा मुझे। राजन बजा रहा है, सॉरी राजन बजा रहा है, राजन क्या है आपका? कर्ता हो गया। बजा रहा है, ये क्या है? इस पे प्रभाव डाल रहा है, तो ये आपकी क्रिया हो गई। कर्म लेकिन नहीं है इसमें, तो ये कौन सी क्रिया हो गई आपकी? अकर्मक क्रिया हो गई। अब देखिए यहाँ पे मैंने कुछ उदाहरण दे रखे हैं आपको, आपको उनके कमेंट बॉक्स में मुझे आंसर देना। वह तेज़ दौड़ता है, तो आप लोग एक एक नंबर डाल के, एक दो तीन नंबर डाल के आप लोग क्या है मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर देंगे इसके कि अकर्मक है या फिर सकर्मक है। वह दिन भर गाता रहता है, सकर्मक है या फिर अकर्मक है, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। रमेश पढ़ता है, रमेश पढ़ता है, बहुत ही सिंपल है ये उदाहरण, ठीक है ना। रमेश आपका क्या हो गया? कर्ता हो गया। पढ़ता है, ये क्या हो गया आपका? क्रिया चल रही है यहाँ पे, ठीक है ना। लेकिन इसमें कर्म नहीं है, आपने बताना है सकर्मक है या अकर्मक है। सिपाही चोर को पकड़ता है, सिपाही क्या हो गया आपका? कर्ता हो गया, ठीक है। पकड़ता है, क्रिया हो गई, किसको पकड़ता है? चोर को पकड़ता है, ये कर्ता हो गया आपका। कौन सी क्रिया है? सकर्मक अकर्मक, आपने बताना है। दूसरा, शाम हंसता है, शाम कर्ता हो गया, हंसता क्रिया हो गई, ठीक है, कर्म नहीं है इसमें, कौन सी क्रिया है बताइएगा आप। रमेश खेत जोतता है, रमेश कर्ता हो गया, जोतता है क्रिया हो गई, खेत कर्म हो गया, तो कौन सी क्रिया है? आप लोग कमेंट बॉक्स में सबके आंसर्स बताइए। तो ये थी आज की हमारी वीडियो, I hope आपको पसंद आई होगी, आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर हेल्पफुल रही तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर जरूर दबाएं। अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Thank you.